IMU CET examination देते ही आपको तीन चार लाख रुपए आपके बैंक अकाउंट में आएंगे मंथली, तो वैसा बिल्कुल नहीं। It's just a first step my friend, just a first step. इसको क्लियर करने के बाद में आपका सिर्फ एडमिशन होगा। Welcome back to the Marine Whales. So आज की वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं, बिल्कुल आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। आपने टाइटल बिल्कुल सही सुना है, what are the five reasons you should not appear for IMU CET 2023 examination. मुझे पता है बहुत सारे स्टूडेंट अभी रात दिन पढ़ाई कर रहे हैं IMU CET 2023 examination के लिए। एग्जामिनेशन अभी एक महीने बाद होने वाला है। बहुत सारे स्टूडेंट मोटी मोटी बुक्स पढ़ रहे हैं, बहुत सारे student side by side coaching भी कर रहे हैं फॉर IMU CET 2023। कोई बात नहीं, जैसा आपको ठीक लगे आप ऐसा कर सकते हो, लेकिन आज का जो वीडियो वो इस टॉपिक पे बनने वाला है कि what are the five reasons you should not appear for IMU CET 2023 examination. So number one point is, if you think कि आप IMU CET 2023 का एग्जामिनेशन क्लियर करने के बाद में आपको इंडियन नेवी में जॉब मिलेगी, बिल्कुल आप सही सुन रहे हो, इंडियन नेवी में आपको जॉब मिलेगी और आपको बहुत ही अच्छी गवर्नमेंट सर्विसेज आपको मिल जाएगी और फिर पूरी लाइफ आपकी सेटल डाउन है, आपको कहीं नहीं जाना है, रिलैक्स रहना है, वैसा बिल्कुल भी नहीं है। एक merchant navy जो की है, जो आप IMU CET examination clear करोगे, एक अच्छा कॉलेज मिलेगा, फिर प्लेसमेंट मिलेगा, फिर आपकी शिप पे जॉब लगेगी। This is completely private sector, complete private sector है, यहाँ पे गवर्नमेंट सर्विसेज से कोई लेना देना नहीं है। तो इस फील्ड में अगर आपको लगता है कि आप ये एग्जाम, एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट का जो एग्जाम है, ये देने के बाद में आपको इंडियन नेवी में जाने का मौका मिलेगा या फिर आप इंडियन नेवी में ही आपका सिलेक्शन हो जाएगा इस एग्जाम को देने के बाद में, तो आप बिल्कुल गलत हो। आप अगर ऐसा सोच रहे थे अब तक, तो IMU CET examination देने का कोई मतलब नहीं है। नंबर टू पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत सारे सीफेयर्स के साथ में होता है कि चलो आज शिप पर काम कर लिया, अब शाम हो चुकी है, चलो अब घर चलते, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। आपको पता है कि जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो मिनिमम सिक्स मंथ्स के होते हैं, at least for junior officers and cadets. तो आप सब लोगों को पता है छः महीने तो आपको शिप पे रहना ही रहना है, विच इज़ मिनिमम. कोरोना जैसे पेंडेमिक में लोगों ने एक एक साल, ग्यारह महीने, तेरह महीने तक शिप पे काम किया है कॉन्टिन्यूसली। तो मैं उस पेंडेमिक को तो छोड़ के ही बात कर रहा हूँ कि मिनिमम आपको सिक्स मंथ्स का आपको कॉन्ट्रैक्ट होता है, आपको सिक्स मंथ शिप पे रहना है, डेली आपको काम करना है और जो आपका अकोमोडेशन है वो शिप पर ही होता है, आप फिर घर पे नहीं आ सकते। तो आपको अगर लगता है कि आप ये सब सहन नहीं कर पाओगे, आप, आप एक ऐसे माहौल में पले बड़े हो जहां पर आपको घर पे रहना पसंद है कि आप दिन भर काम करके आप फिर से रात को अपने घर पे आ पाओ, तो वैसा पॉसिबल नहीं है मेरे दोस्त, वैसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। आप अगर ऐसा सोच रहे थे तो IMU CET 2023 examination देने का कोई मतलब नहीं है। Number three point, number three point सुनने के बाद में बहुत सारे स्टूडेंट मुझे गालियां देंगे, बहुत सारे स्टूडेंट मुझे कोसेंगे, बट मैं अपनी तरफ से सच बता रहा हूँ।
आप इसको कैसे लोगे मुझे नहीं पता, but try to take it in a positive way. If you are inspired from Instagram reels and YouTube shorts, जो आपको बताया जाता है कि merchant navy में लाइफ कैसी है, शिप पे कितनी आसान लाइफ है, सब लोग इंजॉय कर रहे हैं, पार्टियां चल रही है रोज, अगर आपके दिमाग में इस तरीके का मिथ बन चुका है कि लाइफ बहुत ज़्यादा ईजी है, बहुत ज़्यादा इंजॉय है शिप पे, तो मेरे दोस्त imu CET 2023 जो कि एक फर्स्ट स्टेप है merchant navy में आने के लिए, वो एग्ज़ाम आपको नहीं देना चाहिए। ऐसी लाइफ बिल्कुल भी नहीं है। मैं किसी कंटेंट क्रिएटर का नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन बहुत सारे रील्स मैं देखता हूँ, बहुत सारे यूट्यूब शॉर्ट्स में देखता हूँ, विच इज़ कम्प्लीटली रॉन्ग. मतलब मैं ऐसा भी नहीं बोलूँगा उसमें से एक परसेंट भी सच है, एक परसेंट भी उसमें से सच नहीं है। मोस्ट ऑफ द टाइम जो आपके पास 24 घंटे होते हैं किसी के पास में भी, आपका 24 घंटे में से ज़्यादातर आपका टाइम काम करने में चला जाएगा। जो बचा कुचा टाइम है उसमें आप रेस्ट करोगे। हाँ, ये बात सही है, एक्टिविटीज़ होती है शिप पर, आपको स्पेयर टाइम भी दिया जाता है, बट मेंटली आपको ऑलवेज एक तरीके का स्ट्रेस रहता है। ठीक है, कैडेटशिप डेज में इतना ज़्यादा स्ट्रेस नहीं रहता है जब आप ट्रेनिंग कर रहे होते हैं, but once you become a junior officer like a fourth engineer और थर्ड ऑफिसर, उस समय ऑलवेज आपको मेंटली स्ट्रेस हमेशा आपको शिप पे रहता है। बहुत सारी कंपनी कैंपेन भी चला रही है कि मेंटली स्ट्रेस अगर आपको है तो you should speak about it, आपको कैप्टन से बात करनी है, आप कंपनी के वीडियोस देख सकते हो, कोर्सेज कर सकते हो। तो आप अगर सोच रहे हो कि इंस्टाग्राम रील्स और यूट्यूब शॉर्ट्स में जो लाइफ है वैसी ही लाइफ है, बहुत ईजी गोइंग लाइफ है, वैसा बिल्कुल भी नहीं है मेरे दोस्त। आपको ऐसा लगता है तो please do not appear for IMU CET 2023 examination. Number four point, आपको अगर सोना बहुत पसंद है, सोना मतलब गोल्ड नहीं, आपको अगर नींद लेना बहुत पसंद है तो ये फील्ड आपके लिए नहीं है। अब आप मुझे बोलोगे कि सर ये क्या बात कर रहे हो, सोना तो हर किसी को पसंद है, छः छः से आठ घंटे की नींद किसको नहीं पसंद है, और इसमें क्या गलत है? तो क्या merchant navy में बिल्कुल सोना ही नहीं है क्या छः महीने? नहीं नहीं नहीं, वैसी कोई बात नहीं है। Let's take example of one rank. Ship पर एक रैंक होती है सेकंड ऑफिसर। जब आप अपना डेक कैडेट की ट्रेनिंग करने के बाद में आप सेकंड मेट के एग्जामिनेशन के लिए जाते हो, वो पास करने के बाद में आप शिप पे जाते हो थर्ड ऑफिसर। फिर जब आपको प्रमोट किया जाता है सेकंड ऑफिसर, तो सेकंड ऑफिसर की मैं आपको रूटीन बताता हूँ शिप पे, फिर आप बताना उसकी लाइफ, उसकी जो बायोलॉजिकल क्लॉक है वो कितनी ज़्यादा डिस्टर्ब्ड है, वो कितना ज़्यादा मेंटली स्ट्रेस में रहता है, मैं आपको बताता हूँ। तो सेकंड ऑफिसर की जो छः महीने के लिए शिप पर आएगा, उसका जो वॉच टाइम है, वॉच मतलब कि जो ब्रिज पर मॉनिटरिंग करेगा कंटिन्यूसली फोर आवर और शिप को चलाएगा, तो वो उसका है ट्वेल्व टू फोर, मतलब ट्वेल्व टू फोर नाइट में भी और ट्वेल्व टू फोर आफ्टरनून में भी, और इसके बाद में टू आवर्स का आपको ओवर टाइम भी करना पड़ेगा। अब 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 आप सोच लो ट्वेल्व टू फोर सिक्स मंथ्स, रात को बारह से चार बजे तो हर कोई सोता है क्योंकि बायोलॉजिकल क्लॉक है। अब वो बारह से चार काम करता है, जब अब जब वो चार बजे जब वो सोने जाता है तो उसको सोते ही नींद थोड़ी नहीं आएगी।
वो बस करवटे बदलता रहेगा, उसको सुबह दस बजे फिर से उसको काम पे जाना है, क्योंकि टू आवर्स तो उसको ओवर टाइम करना है, टेन टू ट्वेल्व, और फिर आफ्टरनून में ट्वेल्व टू फोर फिर से उसकी वॉच है। तो इस तरीके का सिक्स मंथ्स का हेक्टिक शेड्यूल बहुत ज़्यादा होता है सेकंड ऑफिसर की रैंक के लिए। मैं बिल्कुल आपके लिए एक वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें मैं सेकंड ऑफिसर और मैं बात करेंगे और आपको बताएंगे कि ये लाइफ कैसी है शिप पर, जो आप इंस्टाग्राम रील्स और यूट्यूब शॉर्ट्स में जो आप देख रहे हो वो आप क्या देख रहे हो। तो सेकंड ऑफिसर की जो लाइफ है वो इस तरीके की। अब लोग बोलेंगे सर इंजीनियरिंग, तो इंजीनियरिंग में आपके fourth engineer, third engineer, second engineer, इनकी एवरी थर्ड डे इनकी वॉच होती है। तो नाइट अलार्म्स, नाइट में कोई अलार्म्स आ गए, नाइट वॉच है, तो उनकी भी बायोलॉजिकल क्लॉक डिस्टर्ब होती है। इवन रूम में आपका जो कैबिन है शिप पे, वहां पे अलार्म पैनल्स होते हैं। So if you are in deep sleep, रात को एक दो बजे अलार्म बजेगा and you have to wake up. आपको रात को एक दो बजे, अब आपको नींद आ रही है, नहीं आ रही है, सोना है, नहीं सोना है, आपको जाके अलार्म एक्नॉलेज करना है। प्लस आपको ट्रबल शूट करना है कि ये क्या अलार्म आया है, मशीनरी फेलियर आया है, मेन इंजन का आया है, जनरेटर का आया है, प्यूरिफायर्स का आया है, कंप्रेसर्स का आया है। तो अब आप देख लो, आपको नींद पसंद है तो ये फील्ड आपके लिए नहीं है। तो you should not appear for 2023 IMU CET अगर आपको सोना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। नंबर फाइव पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो मेन एम जो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का है, वो नंबर फाइव पॉइंट पे आकर थोड़ा सा टूट जाएगा, लेकिन मुझे आपको सच बताना है। सो नंबर फाइव पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको लगता है कि merchant navy में बहुत ज़्यादा पैसा है और ऐसा पैसा लैंड पे मिलेगा ही नहीं, तो ये भी एक कंप्लीटली मिथ है। जूनियर रैंक्स जो मैं बात कर रहा हूँ, फोर्थ इंजीनियर, थर्ड इंजीनियर और सेकंड ऑफिसर और थर्ड ऑफिसर, ये जो रैंक्स है इनकी ड्रास्टिकली जो सैलरी है वो कम कर दी गई है। मतलब अब आप कम करने के रेंज में, अब आप मुझे पूछोगे सर फिर भी सैलरी तो लैक्स में ही है। हाँ, सैलरी बिल्कुल लैक्स में, लेकिन मैंने आपको जब भी चार पॉइंट बताया उसके बारे में आप सोच के देखो आप कितना वैल्यू ऐड कर रहे हो किसी कंपनी में for the six months daily के बेसिस पे आप कर रहे हो, तो उसके हिसाब से जो मार्केट स्टैंडर्ड के हिसाब से उसकी सैलरी इतनी भी ज़्यादा हाई नहीं है। सैलरी हाई आप बिल्कुल बोल, बोल सकते हो जो टॉप फोर रैंक्स है, जो captain, chief engineer, second engineer and chief officer, उनकी सैलरी थोड़ी सी ठीक है। वहाँ पर आपको जो होता है हेडेक का काम बहुत है, आपको सिर्फ दिमाग ज़्यादा यूज़ करना है, आपको हाथ थोड़े कम यूज़ करना है, तो वहाँ पर सैलरी थोड़ी ठीक है। लेकिन आपको लगता है कि merchant navy IMU CET examination देते ही आपको तीन चार लाख रुपए आपके बैंक अकाउंट में आएंगे मंथली, तो वैसा बिल्कुल नहीं। It's just a first step my friend, just a first step. इसको क्लियर करने के बाद में आपका सिर्फ एडमिशन होगा।
सिर्फ एडमिशन होगा, आपकी कहीं जॉब नहीं लगने वाली है unless and until you are not doing DNS sponsorship. DNS sponsorship भी आप अगर करोगे तो स्पॉन्सरशिप मिलेगी, एक साल की तो ट्रेनिंग आपको लैंड पे वैसे भी करनी है। सो ये सब मैंने आपको पांच रीज़न बताया। आपको अगर ऐसा लगता है इनमें से एक भी, माय फ्रेंड, आपको IMU CET 2023 examination के लिए अपीयर होने की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरे बहुत सारे अच्छे अच्छे प्रोफेशंस हैं, आप उनके बारे में रिसर्च कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं and you can apply for it. So thank you for watching the Marine Whales. ऐसे बहुत सारे वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा।